नमस्कार दोस्तों, आज की इस छोटी सी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि CowCalfkokaise control karen। देखिए भागीरथ जी के हाथ में रस्सा है जो कि लगभग आठ नौ फीट का रस्सा है और ये इस प्रकार से इसको डबल कर रखा है इन्होंने। नीचे दोनों सिरे लटक रहे हैं और ऊपर से इन्होंने डबल कर रखा है। अब देखिए ये बबलू जी के साथ मिलके कैसे कंट्रोल करते हैं। ये इस प्रकार से नीचे से डालेंगे, नीचे से डालेंगे, दोनों पट्टे एक आगे आया हुआ है आगे वाले पैर के पीछे, एक पीछे वाले पैर के जस्ट आगे। तो इधर से भी देख लेंगे कि बीच में कोई भी फोल्ड नहीं होना चाहिए, कोई फोल्ड नहीं है, दोनों तरफ से सही है। तो इसको इसके अंदर से डाल देंगे। ये देखिए अंदर से डालने के बाद इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे। तो जो ये टाइट करेंगे Calf अपने आप गिर जाएगा। ये देखिए बिल्कुल इजी। अब यहाँ पे ये इतना उछल कूद पहले कर रही थी लेकिन अब बिल्कुल भी नहीं कर रही है। हमने यहाँ पे इसको डीहॉर्निंग के उद्देश्य से गिराया है, लेकिन आपको चाहे नेजल कोई वाउंड हो गया है, चाहे पीछे कोई वाउंड हो गया है, चाहे कोई फ्रैक्चर हो गया है, कोई भी कंडीशन में अगर Calf के साथ कुछ करना है, मान लीजिए वाउंड के लिए या कोई भी इलाज हम करते हैं, हमें अगर गिराना होता है तो ये तरीका बिल्कुल सही है। लेकिन जहाँ पे ड्रिप लगाना होता है उस समय इस तरीके का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा देर तक अगर हम गिराए रखेंगे तो इसमें क्या है कि पेट की और नसें पूरी एकदम से खींच जाती है। तो ज़्यादा देर तक नहीं गिराना है, थोड़ी देर तक गिराने के लिए इस विधि का इस्तेमाल किया जा सकता है। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप Calf को कैसे गिराते हैं, कैसे कंट्रोल करते हैं, क्या इस विधि की आपको आवश्यकता पड़ी है।